नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBN Network पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दौर कोई भी रहा हो, चाहे राजा महाराजाओं का राज हो या फिर सरकारों का, जो टॉप मोस्ट होता है ना, वो एक सेकंड लेयर ज़रूर बना के रखता है और समझदार सुप्रीमो उसके दिमाग में सेकंड लाइन ज़रूर रहती है। और अगर सुप्रीमो ऐसा नहीं सोचता तो वो कुछ वजह होती है उसकी, या तो वो ओवर कॉन्फिडेंट है या फिर उसमें राजनीति का हुनर नहीं है। अब जब कुर्सी का गुरूर होता है ना, तो किसी को ये पता नहीं होता कि ये कुर्सी किसी दिन उनके नीचे से खिसक भी जाएगी और खिसकने की वजह कोई भी हो सकती है। ये बात हो रही है दिल्ली के सीएम arvindkejriwal की, जिन्होंने कभी भी अपनी सेकंड लाइन की ज़रूरत ही नहीं समझी, यानी कि उन्होंने उनके बाद कौन होगा उसके लिए कभी सोचा ही नहीं, और आज जेल से सरकार चलाने की जिद पे अड़े हुए हैं ताकि उनके हाथ में सत्ता बनी रहे। ये उन लोगों की बात हो रही है you know जिनकी टैगलाइन क्या रही है, भ्रष्टाचार मुक्त भारत हमारी मांग नहीं हमारी जिद है। लेकिन इनकी जिद देखिए, इनकी जिद है कुर्सी की। जब मौका आता है तो असलियत पता चल जाती है ना, तो इन्होंने बता दिया कि इनकी जिद तो कुर्सी निकली। बुधवार देर शाम को दूसरी तरफ राज्यसभा सांसद you can say now Sanjay Singh को जेल से रिहा कर दिया गया लेट इवनिंग में। छह महीने से अंदर थे वो बेचारे और कुछ शर्तें लगाई उनकी रिहाई के समय और जेल से निकलते ही उनका जश्न शुरू हो गया। और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि हमें अभी जश्न नहीं मनाना है क्योंकि हमारे कुछ साथी अंदर हैं। और आपने नेशनल मीडिया पे एक क्लिपिंग देखी होगी कि दूर से था वो कि किसी को व्हील चेयर पे लेके जाया जा रहा है। वो शख्स संजय सिंह थे, लेकिन जेल से छूटते ही एकदम उन्होंने छलांग मारी और गाड़ी के ऊपर चढ़ गए और शुरू हो गए भाषण देना और चिल्लाना तो उनकी शख्सियत में शामिल है, इसीलिए वो Kejriwal के बहुत प्रिय थे, क्योंकि अगर उन्हें कोई बात मनवानी होती थी तो arvindkejriwal sanjaysingh को आगे करते हैं कि तुम शोर मचाओ, बाकी सब वो देख लेंगे। अब अरविंद जेल में है, लेकिन उनके परम मित्र देखिए संजय सिंह जेल की सलाखों से छूटते ही एकदम से वो अपने फॉर्म में आ जाते हैं।
और देखिए, गाड़ी से कूद करके वो भाषण देना शुरू कर देते हैं। अब ऐसे शख्स को आप क्या कहिएगा जिसका दोस्त तो जेल में हो, लेकिन वो जश्न मनाना शुरू कर दे। जब मीडिया बिल्कुल सामने आ गया तो उसे लगा कि नहीं, ये वक्त सही नहीं है, तो फ़ौरन उन्होंने अपनी जैसे टैगलाइन चेंज कर देते हैं ना, इसी तरीके से उनका आ, सब कुछ चेंज हो गया, मोशन चेंज हो गया। और उन्होंने कहा कि जेल के ताले टूटेंगे और सभी आपके नेता छूटेंगे। यानी कि उनका इशारा था Kejriwal, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन की तरफ। लेकिन जेल से छूटते ही वो क्यों भूल गए कि कोर्ट ने उन्हें क्या हिदायत दी थी। कोर्ट ने उन्हें कुछ शर्तों के साथ रिहाई दी है। उसमें उनका पासपोर्ट जमा होना है, उसमें उनको अपनी लोकेशन हर समय ऑन रखनी है फ़ोन पे। इसके अलावा अगर वो एनसीआर छोड़ते हैं तो भी उन्हें बता करके जाना होगा, प्लस वो कोई विवादित टिप्पणी नहीं करेंगे। तो ये जो जेल के ताले टूटेंगे, ये क्या साबित करते हैं? क्या इतनी अंधेरगर्दी हो गई है कि इनके कह देने भर से जेल के ताले टूट जाएंगे और जो इनके आपके साथी संगी हैं वो छूट जाएंगे? ऐसा नहीं होता। अब देखिए, इनके पल पल में इनके जो है ना विचार बदल जाते हैं, पल पल में इनकी विचारधारा बदल जाती है। कभी कभी परिवारवाद पर तंज कसने वाले अब खुद खुद क्या कर रहे हैं? दिल्ली के सबसे बड़े शराब घोटाले के मामले में जेल गए सीएम arvind kejriwal ने इतनी स्मार्टनेस से, इतनी चालाकी से अपनी पत्नी Sunita kejriwal को आगे कर दिया है। इसके लिए जो उनकी राह में कांटे थे उनको इतने चालाकी से उन्होंने अपने बयानों में उलझा दिया है कि वो भी उलझे हुए बयान बार दे रहे हैं। शायद से उनके अंदर कहीं उनको भले ही पता हो, लेकिन अभी वो समझ रहे हैं कि राइट टाइम नहीं है कुछ भी मुंह खोल के बोलने का। तो इसके लिए Kejriwal ने सुनीता की राह के कांटे बने सौरभ भारद्वाज और आतिशी को, आप जानते ही हैं कि उन्होंने क्या कहा था। कोर्ट में उन्होंने ये कहा कि विजय नायर Kejriwal को नहीं, यानी कि उन्हें नहीं बल्कि वो आतिशी मार्लेना और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। यानी यदि Kejriwal को सीएम पद छोड़ना पड़े तो आतिशी और सौरभ दावेदार के रूप में खड़े ना हो जाएं, इसलिए उनको उनका कोर्ट में नाम लेकर के उन्हें विवादित बना दिया। दूसरी तरफ आपके विधायकों और Sunita kejriwal की मुलाकातें आप देखिए कैसे बढ़ रही हैं। और इससे भी दो दिन पीछे जाइए, 31 मार्च आपने देखा कि उस मंच पे लोग तो बहुत बैठे थे, लेकिन महफिल कौन लूट रहा था? Sunita kejriwal। और Sunita kejriwal ने इतनी चालाकी से अपनी बातें वहां रख दी। ये सब किसने पढ़ाया? ये सब Kejriwal ने ही पढ़ाया ना। लेकिन समय रहते उन्होंने अपने कैबिनेट में किसी को सेकंड लाइन के लिए तैयार नहीं किया। और अब जब बात ऐसी बिगड़ गई है तो उन्हें लगा कि पत्नी से ज्यादा वफादार तो कोई हो नहीं सकता। अब Sunita kejriwal ने पहली बार विधायकों की बैठक ली जिसमें ऑलमोस्ट पचपन विधायक मौजूद थे। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की आबकारी नीति घोटाले में ed की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी में अगर कोई दो नंबर पे यानी कि सेकंड लाइन में देखा जा रहा है, यानी कि सेकंड फेस ऑफ सीएम देखा जा रहा है, तो वो फिर Sunita kejriwal को देखा जा रहा है। हालांकि अंदर से कुछ लोग जले भुने हुए हैं, लेकिन अभी वो अपना मुंह नहीं खोल रहे हैं। और arvind kejriwal वो अपने आप को इतना इनसिक्योर फील करते थे कि कभी उन्होंने अपनी पार्टी में सेकंड लाइन की तरफ तवज्जो ही नहीं दी। और पहली कतार में मनीष सिसोदिया और राज्यसभा सांसद sanjaysingh, Satyendar Jain जेल में है। ऐसे में Kejriwal के भी जेल चले जाने के बाद अब, अब ये जरूरत महसूस हो रही थी कि सेकंड कौन है। arvind kejriwal तो जेल में है, देन उसके बाद कौन है, आगे क्या? वो कहते हैं ना कि आगे क्या, तो आगे कौन सा चेहरा है। उन्होंने बड़ी चालाकी से अपनी पत्नी को आगे कर दिया। अब ये चर्चा भी हो गई है। हालांकि इसके, अ, मतलब बहुत सारे लोग खुश भी नहीं हैं ये सोच करके कि अगला पीएम कौन, सीएम कौन होगा और, अ, सीएम का पे-, चेहरा कौन होगा। अगर सीएम अरविंद की पत्नी Sunita kejriwal को बनाया जाता है तो फिर पार्टी में बहुत बवाल भी हो सकता है। किसी पद पर ना होने के बावजूद विधायकों की बैठक ले ली और इससे पहले, इससे पहले करीब आठ दिन में उन्होंने तीन बार उसी कुर्सी पर बैठ करके अपना वीडियो जारी किया, तीन बार। मतलब जैसे कि कोई सीएम अपना वीडियो जारी करता है, अपना फरमान जारी करता है। और इसी कुर्सी से आपको याद होगा arvind kejriwal भी अपना फरमान जारी किया करते थे। उनको बड़ी आदत थी ना कि हर दिन जैसे ही उन पे कोई मुसीबत आती थी तो उस कुर्सी पे बैठ के वो एक अपना स्टेट देते थे, देन फिर उसको जो है कभी-कभी लाइव करते थे, अदरवाइज उसको वो अपलोड कर देते थे एक्स पे। तो खैर इससे अब ये साफ हो गया कि आम आदमी पार्टी में भी परिवारवाद का इफेक्ट, प्रभाव उस मकड़ जाल में Kejriwal का परिवार भी फंसने वाला है। और देखिए कितने सालों से arvind kejriwal, मनीष सिंह और संजय सिंह जहां भी खड़े होते थे परिवारवाद के खिलाफ बोलते थे, लेकिन जब Kejriwal फंसे तो उन्हें अपनी पत्नी की याद आ गई। और सीएम की पत्नी Sunita kejriwal ने विधायकों के साथ you know ऐसे समय में बैठक की है जब ed ने arvind kejriwal के हवाले से अदालत में यह दावा किया है कि शराब घोटाले का मुख्य संदिग्ध विजय नायर आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। नो ये जो बयान है ना, ये सौरभ भारद्वाज और आतिशी मार्लेना दोनों ही लोग इसे समझ रहे हैं, लेकिन समझ के भी वो फिलहाल परिस्थितियों परिस्थितियों को देखते हुए अनजान बने हुए हैं। अपने पेट में उन्होंने इसको दबा के रखा हुआ है और कोई बात नहीं कर रहे हैं। हालांकि ed ने अदालत में करोड़ों रुपए के शराब घोटाले का किंग पिन Kejriwal को ही बताया है और अब ये माना जा रहा है कि Kejriwal ने आतिशी और सौरभ का नाम एक you know एक स्मार्ट स्ट्रेटजी होती है ना, उसके तहत लिया है, क्योंकि arvind kejriwal बहुत श्रूड है पॉलिटिक्स के मामले में, और क्योंकि आप नेताओं के जेल जाने के बाद यही वरिष्ठ नेता हैं और सीएम पद की दावेदारी कर सकते हैं। इसी बीच सीएम आवास पर जिस तरीके से विधायकों की बैठक ली है, इसमें आतिशी, सौरभ भारद्वाज, कैलाश गहलोत, गोपाल राय समेत करीब करीब 55 विधायक मौजूद रहे और विधायकों ने arvind kejriwal की जेल से सरकार चलाने, इस्तीफा देने की स्थिति में सीएम चेहरा बनाने आदि का जो उनका एक मसला फंसा हुआ है, उस पे, उसकी स्ट्रेटजी पे चिंतन मनन किया। तो ये जो मैं आपसे बता रही हूँ, मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अक्सर arvind kejriwal, लालू यादव और गांधी परिवार के लिए परिवारवाद की बात करते थे, परिवारवाद को लेकर के तंज कसते थे। आपको याद ही है 1996 में लालू यादव का नाम चारा घोटाले में आया तो बिहार में सियासी संकट पैदा हो गया था। काफी सारे मतलब उस समय जो उनके संतानें थीं वो इस लायक नहीं थी कि उनको उस कुर्सी पे बिठाया जाए। लिहाजा बिहार में लालू यादव ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया। अटकलें लग रही थी कि लालू के राजनीतिक सफर का अंत हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं। लालू यादव भी बहुत खेले और खाए हुए हैं। उन्होंने अपनी पत्नी राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बना दिया। लालू यादव की तरह दिल्ली के मुख्यमंत्री भी शराब घोटाले में फंसे हुए हैं। सब तो चोर चोर, I am sorry to say, मौसेरे भाई हैं और आम आदमी पार्टी के सामने दो बड़े सवाल भी हैं। Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद चुनाव में पार्टी का चेहरा कौन होगा और भ्रष्टाचार के आरोपों से पार्टी कैसे बाहर निकलेगी, इसके नुकसान की जो एक डैमेज कंट्रोल है वो कैसे होगा। आज हालात ये हैं कि पार्टी में सेकंड लाइन में आम लोगों से जुड़ा कोई नेता नहीं है जिसे फ्रंट पे प्रोजेक्ट किया जा सके। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद पार्टी इस पर विचार कर रही है। ये जो बैठक हुई है ना Sunita kejriwal की विधायकों के साथ, ये उसी का हिस्सा है। और Kejriwal को अगर जमानत मिलती है तो Sunita kejriwal पार्टी के लिए प्रचार कर सकती हैं, नहीं मिलती है तो तो भी उन्हें फेस तो बनना ही है। लेकिन आप ये देखिए ना कि किस बेशर्मी की इंतहा देखिए। कुछ चीजें you know कानून में होती हैं, उसके लिए वहां यस लिखा होता है, लेकिन नैतिकता भी कोई चीज होती है ना। अब लोक प्रतिनिधि अधिनियम 1951 में इस बात का कहीं उल्लेख नहीं है कि अगर जेल जाया जाए, कोई जनप्रतिनिधि, मुख्यमंत्री, मंत्री अगर जेल जाता है तो उसको इस्तीफा देना जरूरी ही है। लेकिन क्या आज तक बिना इस्तीफा दिए कोई भी मुख्यमंत्री जेल गया? लेकिन arvind kejriwal जेल गए हैं और अभी भी इस्तीफा देने के लिए तैयार नहीं है। विधायक या सांसद जेल जाएं तो सरकारी कामकाज में बाधा नहीं पड़ती। मंत्रियों के जेल जाने पर भी उनके विभाग दूसरे मंत्री को दिए जा सकते हैं। लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने जेल जाने के बावजूद मंत्री पद से बर्खास्त नहीं करने पे राज्य की सरकार की बड़ी आलोचना की थी। एक ऐसा आ, मामला फंस गया था। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को देखिए, अभी रिसेंट है ना, दो महीने पहले की तो बात है, दो महीने कुछ दिन की बात है। ed की गिरफ्तारी से ठीक पहले उन्होंने अपना त्याग पत्र दिया था।
वो मतलब अरेस्टिंग तब तक नहीं हुई थी जब तक उन्होंने रिजाइन नहीं किया था। राजभवन गए, वहां जाके उन्होंने रिजाइन किया, उसके बाद ed ने उन्हें अरेस्ट किया। यानी कि अरेस्टिंग में तो थे ही, लेकिन घोषणा विधिवत तब हुई कि हेमंत सोरेन गिरफ्तार कर लिए गए। तो इनसे तो नैतिकता के मामले में वही अव्वल थे। अब बात करते हैं लालू यादव की। तो लालू यादव, लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला में जब उनकी भी ऐसी स्थिति आ गई थी तो उन्होंने पहले इस्तीफा दिया, पत्नी को राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बनाया। बहुत दुनिया भर में मजाक बना था क्योंकि राबड़ी देवी एकदम सिंपल सादी महिला थी, मतलब उन्होंने कभी घर की दहलीज भी नहीं लांघी होगी। आई मीन टू से कि बहुत सिंपल, पूरी तरह से लालू यादव पे डिपेंडेंट, लेकिन उन्हों उनको सीएम बना दिया गया। इधर Sunita kejriwal तो पढ़ी लिखी हैं, आईआरएस ऑफिसर रह चुकी हैं और उनमें और राबड़ी में बहुत फर्क है। इसके बावजूद arvindkejriwal देखिए इस्तीफा नहीं दे रहे हैं। एक और बात, जयललिता का मुझे ध्यान आया, जयललिता ने भी गिरफ्तारी से पहले इस्तीफा दिया था, लेकिन अब Kejriwal का कुर्सी से मोह नहीं छूट रहा है। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि भ्रष्टाचार मुक्त भारत हमारी जिद है, लेकिन इनकी जिद तो कुर्सी है, कुर्सी के लिए मरे जा रहे हैं ये। अब जिद पे अड़े हैं कि जेल से सरकार चलाएंगे, लेकिन जेल जाने के बावजूद त्यागपत्र नहीं देने से बहुत बड़ा संवैधानिक संकट बना हुआ है। दूसरी तरफ जो एलजी हैं, उन्होंने भी ठोक बजा के ये कहा है कि वो जेल से सरकार नहीं चलने देंगे, लेकिन नहीं चलने देंगे तो कुछ किया भी तो नहीं है अभी तक। ना तो केंद्र सरकार की ओर से कोई ऐसा संकेत आया है कि आप इस दिशा में कुछ सोच रहे हैं, ना ही एलजी ने अभी आगे बढ़ के कोई इस संकट का समाधान ढूंढा है, टेबल पे रखा है। तो आने वाले दिनों में ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि Sunita kejriwal क्या सेकंड लाइन बनेंगी, सेकंड राबड़ी देवी बनेंगी। और इसके अलावा Kejriwal पे जो उनका फैसला है, उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ जो उन्होंने एक अपील की है, उस पर फैसला आज आएगा और उसमें क्या रहेगा वो मैं आपसे अपडेट ज़रूर शेयर करूंगी। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही।
आपने पूरा वीडियो मेरे साथ देखा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आप अगर मेरे कंटेंट पसंद कर रहे हैं तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके साथ मैंने इतनी महत्वपूर्ण जानकारी शेयर की है तो लाइक तो बनता है ना। एंड आप अपनी टिप्पणी भी कर सकते हैं, टिप्पणी मेरे कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर सकते हैं। इसके अलावा ये वीडियो आप अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को आप subscribe भी कर लीजिए। And one more important thing, जो बेल आइकन रहता है ना घंटे की तरह, उसको प्रेस कर दीजिए। उसके बाद आपको सभी नोटिफिकेशन और मेरे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।